Hello friends, welcome back my YouTube channel study plus workout. Friends, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे बीएससी फर्स्ट ईयर केमिस्ट्री का थर्ड पेपर फिजिकल केमिस्ट्री की answer key. So friends, video start करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और यदि आपको कोई आंसर्स में वेरिएशन दिखता है, आपको लगता है कि सही आंसर मैच नहीं हो रहा है, तो प्लीज़ आप सही आंसर मुझे कमेंट कीजिए, मैं डिस्क्रिप्शन में सही आंसर डाल दूंगा। तो चलिए friends स्टार्ट करते हैं। friends क्वेश्चन नंबर वन है, एक आदर्श गैस के लिए संपीड्यता कारक जेड है। तो friends इसका आंसर है डी, ए के बराबर, जेड इक्वल टू वन आदर्श गैस के लिए। नेक्स्ट, चौंसठ ग्राम ऑक्सीजन में कितने मोल ऑक्सीजन मौजूद हैं? तो इसका आंसर भी है friends डी, सोलह mole. Next question number three, निम्नलिखित में से कौन सा गैस नियम नहीं है? तो ये friends हुक का नियम। friends हम जानते हैं बॉयल, चार्ल्स और जो गैलुसाक का नियम है वो सब गैस के लिए दिए गए हैं, लेकिन जो हुक का नियम है वो गैस के लिए नहीं है। क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित में से मुक्त पथ अणु द्वारा तय की गई दूरी है। तो friends क्वेश्चन नंबर फोर का है ए, टकराने से पहले। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव, समीकरण P V equal to R T का प्रयोग आदर्श गैसों के लिए किया जाता है। वास्तविक गैसों के लिए सही समीकरण वंडरवाल समीकरण है। वंडरवाल समीकरण का सही सूत्र क्या है? तो इसका है friends क्वेश्चन नंबर फाइव का हो गया हमारा C, P plus A upon V square into V minus V equal to R T. Question number six, van der Waals समीकरण से व्यवहार की व्याख्या करता है। तो friends ये करता है हमारी सी, वास्तविक गैसों का। आपने पिछले क्वेश्चन नंबर फाइव को अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको उसका आंसर मिल जाएगा। वास्तविक गैसों के लिए सही समीकरण वंडरवाल समीकरण है। तो छः का हो जाएगा C. Next question number seven, एक वास्तविक गैस कब आदर्श गैस समीकरण का बारीकी से पालन करती है? इसका है friends बी, तब करेगी जब कम दाब और उच्च तापमान हो। क्वेश्चन नंबर एट, सर्वाधिक संभावित वेग क्या है? What is most probability velocity. तो friends आठ का हो जाएगा हमारा ए, आठ का हो जाएगा friends A, root two R T upon M. Question number nine, किसी गैस के अणु के सर्वाधिक संभावित वेग, औसत वेग और मूल माध्य वर्ग वेग का अनुपात है। तो friends ये अनुपात है एक अनुपात एक दशमलव एक दो आठ अनुपात एक दशमलव दो दो चार, यानी ए।
क्वेश्चन नंबर टेन, पचास केल्विन पर एच टू गैस की मूल माध्य वर्ग गति और 800 केल्विन पर ओ टू गैस की मूल माध्य वर्ग गति के बीच का अनुपात है। तो इसका आंसर हो जाएगा friends क्वेश्चन नंबर टेन का हो जाएगा ए, यानी four. Next question number eleven, वह सिद्धांत जो बताता है कि गैस में अणु होते हैं जो तेजी से गति के रूप में जाना जाता है। तो इसका है friends डी, गतिज आणविक सिद्धांत यानी kinetic molecular theory. Question number बारह, अस्थायी द्विध्रुवों और उनके प्रेरित अस्थायी द्विध्रुवों के बीच आकर्षण के कारण किस प्रकार के अंतर आणविक बल हैं? तो friends क्वेश्चन नंबर बारह का हो जाएगा हमारा बी, ये है friends लंदन फैलाव, London dispersion. Next question number तेरह, हाइड्रोजन बंध की प्रबलता सहसंयोजी बंध के समान होती है। तो friends इस जो सहसंयोजी बंध है और हाइड्रोजन बंध है इनके बीच friends रेशियो होता है वन बाई टेन का। इसका आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, पानी में अणुओं का जुड़ाव किसके कारण होता है? तो friends ये आप सभी जानते होंगे, ये होता है हाइड्रोजन बंध के कारण। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, पहला तापमान जिस पर ठोस टर्बिल तरल में परिवर्तित होता है उसे कहा जाता है। तो friends उसे कहते हैं गलनांक। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, एलसीडी का फुल फॉर्म क्या है? Friends I hope ये क्वेश्चन भी आपको आता होगा। एलसीडी का friends जो फुल फॉर्म है वो है हमारा A, liquid crystal display. Question number seventeen, जब लिक्विड क्रिस्टल, उस लिक्विड क्रिस्टल का नाम बताइए जो ध्रुवित प्रकाश में रंग प्रभाव दिखाता है। तो friends क्वेश्चन नंबर सत्रह का हो जाएगा हमारा सी। फ्रेंड्स जो पोलराइज लाइट है उसमें कोलेस्टेरिक लिक्विड क्रिस्टल प्रकाश के रंगों में प्रभाव दिखाता है। क्वेश्चन नंबर एटीन, सीमित गतिशीलता वाले लिक्विड क्रिस्टल हैं। तो इसका है friends A and सी, क्योंकि जो friends हमारा निमेटिक लिक्विड क्रिस्टल है ये बहुत ही तेज़ी से गतिशील होता है, बहुत ही ज़्यादा बहने का गुण रखता है। तो जो सीमित गतिशील हैं वो स्मेक्टिक और कोलेस्ट्रेटिक हो जाएंगे friends. क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, सममिति के तत्व। तो friends इसका हो जाएगा डी, उपरोक्त सभी, समरूपता भी हो जाएगी friends, अक्ष भी हो जाएगा, समता भी हो जाएगा और सिमेट्री हो जाएगा, centre of symmetry. Question number twenty, sodium chloride में सोडियम आयन के आसपास कितने क्लोराइड आयन होते हैं? तो friends जो हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है इसका हो जाएगा सी, यानी छः।
Question number twenty one, N A C L एक उदाहरण है। तो friends इसका हो जाएगा सी, एक ठोस है, ठो सॉरी आयनिक ठोस है, ionic solid. Question number twenty two, Bragg का सही समीकरण है। तो इसका हो जाएगा friends हमारा ट्वेंटी टू का A, N lambda is equal to two D sine theta. Question number twenty three, Bragg के नियम का प्रयोग किस प्रक्रिया में किया जाता है? तो friends इसका प्रयोग किया जाता है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का हो जाएगा हमारा friends C, x ray crystallography में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, एक फलक केंद्रित घन की एक कोष्ठिका में कुल कितने परमाणुओं की संख्या? तो friends ट्वेंटी फोर का हो जाएगा हमारा सी, यानी चार। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, जाली के सबसे छोटे भाग को, तो इसे कहते हैं friends यूनिट सेल, यानी ट्वेंटी फाइव का हो जाएगा हमारा friends D. Question number twenty six, Bravais जाली में तो डॉट डॉट अंतरिक्ष जाली होती है, यानी friends इसमें स्पेशलिटिक्स कितने होते हैं? तो ट्वेंटी सिक्स का हो जाएगा हमारा डी, यानी चौदह होते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, विस इंडेक्स दो अनुपात चार अनुपात तीन के लिए मिलर इंडेक्स, तो ये हो जाएगा हमारा friends सत्ताईस का हो जाएगा सी, छः सौ चौंतीस। Next friends question number twenty eight, कोलाइडी कणों का आकार कितना होता है? तो friends कोलाइडी कणों का आकार होता है ten angstrom to two thousand angstrom. Next है friends question number twenty nine, एक कोलाइडी विलयन में निम्न होते हैं। तो friends एक कोलाइडी विलयन में क्या होता है, एक परिक्षिप्त परावस्था होती है और एक परिक्षेपण माध्यम होता है। I am sorry friends, इसका ट्वेंटी नाइन का सी है friends, सॉरी, एक परिक्षेपण माध्यम होता है सी, एक परिक्षेपण माध्यम में एक परिक्षिप्त परावस्था होती है। Friends question number twenty nine का सी है। क्वेश्चन नंबर थर्टी, कोलाइड कर सकते हैं। तो friends ये प्रकाश का प्रकीर्णन कर सकते हैं, जिसको हम टिंडल प्रभाव के नाम से जानते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, परिक्षिप्त परावस्था द्वारा प्रकाश के प्रकीर्णन को कहते हैं। तो ये होता है friends हमारा टिंडल प्रभाव। Question number thirty two, dot dot विलयन टिंडल प्रभाव नहीं दिखाता। तो friends इसका है जो वास्तविक विलयन होते हैं friends वो कभी टिंडल प्रभाव शो नहीं करते, इसका ए हो जाएगा बत्तीस का। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, एक लागू विद्युत क्षमता के तहत सॉल कण की गति को कहा जाता है। तो friends थर्टी थ्री का हो जाएगा हमारा ए।
वैद्युत कण संचलन। Question number thirty four, A S two S three sol पर आवेश किसके कारण होता है? तो friends थर्टी फोर का हो जाएगा हमारा D, S two negative ion के अवशोषण के कारण। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, निसारित सॉल कण के फ्लोक्यूलेशन और बसने को कहा जाता है। तो friends जो हमारा थर्टी फाइव है, थर्टी फाइव का हो जाएगा हमारा friends बी, इसको कहते हैं friends स्कंदन। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, मानव वृक्क प्राकृतिक झिल्लियों द्वारा डॉट डॉट द्वारा रक्त को शुद्ध करता है। तो friends ये आपको पता ही होगा, ये डायलिसिस द्वारा रक्त को शुद्ध करता है, C. Question number thirty seven, निम्नलिखित में से कौन कोलाइडी विलयन नहीं है? तो friends जो इनमें से ए है नमकीन घोल यानी ब्राइन सॉल्यूशन, ये कोलाइडी विलयन नहीं है। Question number thirty eight, flocculation से तात्पर्य है। तो friends थर्टी एट का हो जाएगा हमारा बी, यानी कोलाइडी कणों के आवेश का उदासीनीकरण। friends जब कोलाइडी कणों से उनका चार्ज हट जाएगा तो वो तली पे बैठ जाएंगे, यानी वो कोलाइडी विलयन फिर कोलाइडी विलयन नहीं रहेगा। तो यह कोलाइडी कणों पर आवेश का उदासीनीकरण, यानी आवेश हटेगा तो सब कोएगुलेट हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, एक हाइड्रोफिलिक कोलाइड की डॉट डॉट जितनी सोने की संख्या होती है उसकी सुरक्षात्मक शक्ति उतनी अधिक होती है। तो friends हमारा जो थर्टी नाइन है, थर्टी नाइन का हो जाएगा friends हमारा बी, यानी निचला। नेक्स्ट friends क्वेश्चन नंबर चालीस, आयनों की संयोजकता के साथ विपरीत आवेश के क्षेत्रीय अवस्था के आयन का अवक्षेपण। तो friends जो हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी है friends इसका हो जाएगा बी, इसका friends बढ़ता है। Next question number forty one, शून्य कोटि अभिक्रिया की दर स्थिरांक की इकाई है। तो friends इसका है फोर्टी वन का हो जाएगा friends हमारा B, mole litre inverse second inverse. Question number forty two, प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए आधा जीवन काल थर्टी मिनट है, अभिक्रिया के पूरे होने के पिछहत्तर प्रतिशत के लिए लिया गया समय है। तो friends फोर्टी टू का हो जाएगा friends हमारा C, sixty minute. Next friend question number forty three, अभिक्रिया का क्रम क्या है जिसकी स्थिर दर और प्रतिक्रिया दर समान है? तो फ्रेंड्स जो ऑर्डर होगा वो फोर्टी थ्री का हो जाएगा friends हमारा ए, शून्य। शून्य कोटि अभिक्रिया में इकाई दर जो और प्रतिक्रिया दर है वो स्थिर रहती है, यानी समान हो जाती है friends. Question number forty four, निम्नलिखित अभिक्रिया के समग्र कोटि की गणना कीजिए। तो friends फोर्टी फोर का हो जाएगा हमारा सी, यानी टू। friends इसमें हमने वन बाई टू और थ्री बाई टू को जोड़ देना है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, एक अभिक्रिया की दर स्थिरांक K is equal to three point two eight into ten की power four second inverse है, अभिक्रिया की कोटि ज्ञात कीजिए। तो friends फोर्टी फाइव का हो जाएगा हमारा बी, ये हो जाएगी प्रथम कोटि की अभिक्रिया। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, पहले अभिक्रिया की कोटि में एक उत्पाद A is equal to zero point six two zero M शुरू में और zero point five two zero M one fifteen minute के बाद दर स्थिरांक का मान क्या होता है? तो friends फोर्टी सिक्स का हो जाएगा हमारा C, zero point zero one one seven. Friends अगर आपको आंसर्स में वेरिएशन लगे, I repeat, आप उसको कमेंट बॉक्स में लिखिए और मैं डिस्क्रिप्शन में सही आंसर डाल दूंगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, उत्प्रेरक की भूमिका। तो friends फोर्टी सेवन का हो जाएगा हमारा सी, ये होता है friends अभिक्रिया की सक्रियण ऊर्जा, activation energy of reaction. Question number forty eight, अभिक्रिया के लिए दर नियम A plus two B give C पाया जाता है। दर is equal to K A B अभिकारक बी का सांद्रण दुगना कर दिया जाता है और ए की सांद्रता को स्थिर रखते हुए दर स्थिरांक का मान क्या होगा? तो friends फोर्टी एट का हो जाएगा हमारा सी, चौगुना। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, निम्नलिखित में से कौन सा सही आर्हेनियस समीकरण है? तो friends फोर्टी नाइन का हो जाएगा हमारा D, K A E E minus upon R T. तो friends ये अपॉन में नहीं बल्कि ऊपर ई की घात में होना था, तो इसका हो जाएगा friends हमारा डी। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, रेडियोधर्मी क्षय डॉट डॉट कोटि गतिकी का अनुसरण करता है। तो friends जो रेडियोधर्मी क्षय है ये हमारी प्रथम कोटि अभिक्रिया का अनुसरण करता है, इसका आंसर हो जाएगा ए। Friends I hope आपको वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ friends वीडियो को लाइक कीजिए और ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए friends, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए आपको वीडियो कैसे लगी। Friends मैं फिर वीडियो के लास्ट में आपसे कह रहा हूँ कि यदि आपको आंसर्स में वेरिएशन लगे प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिए, मैं डिस्क्रिप्शन में सही आंसर डाल दूंगा। तो I hope friends आपने वीडियो को एंजॉय किया हो और अपने मार्क मार्क्स को भी। तो friends best of luck for your next examination and all the best for your exam. Thank you very much, thank you.